सुप्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक हिंदी के अध्याय दो का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है हाथी तोला गया। तो चलिए पाठ को पढ़ते हैं और जानते हैं इस कहानी के विषय में। अध्याय दो, हाथी तोला गया। पाठ परिचय इस पाठ में बताया गया है कि यह आवश्यक नहीं है कि पढ़ा लिखा ही ज्ञानवान हो। अशिक्षित व्यक्ति भी ज्ञानी हो सकता है, ज्ञान ईश्वर की निःशुल्क then है। तो बच्चों, इस पाठ में बताया जा रहा है कि हमेशा ऐसा ही नहीं होता कि जो पढ़ा लिखा व्यक्ति है वो ही होशियार हो, वो ही बुद्धि वाला हो, वही समझदार हो। कई बार बिना पढ़ा लिखा व्यक्ति अर्थात अशिक्षित व्यक्ति भी बुद्धिमान हो सकता है, क्योंकि जो ज्ञान है, जो बुद्धि है, वो भगवान की दी हुई निःशुल्क then है। यानी कि वो जो बुद्धि है वो भगवान के द्वारा व्यक्ति को स्वतः ही मिल जाती है। तो चलिए पाठ को विस्तार पूर्वक पढ़ते हैं और कहानी को जानते हैं। बच्चों, तुमने हाथी तो देखा होगा, यह कितना लंबा चौड़ा ऊंचा होता है। इसका भार भी इतना अधिक होता है कि इसको तौलना बहुत कठिन काम है। अब तो अनेक प्रकार की मशीनें हैं जिनसे इसके भार का पता लगाया जा सकता है, पर प्राचीन काल में हाथी को तौलना संभव न था। पर एक मछुए ने यह काम कर दिखाया। आओ उसके तरीके के बारे में जानें। तो बच्चों, ये पाठ है एक हाथी के विषय में, क्योंकि हम जानते हैं कि हाथी देखने में कितना लंबा चौड़ा होता है, ऊंचा होता है, उसकी ऊंचाई, तो उसको तोलना आसान बात नहीं होती, उसका भार बहुत ज्यादा होता है। और ये बात यह है, ये कहानी है बहुत प्राचीन काल की। उस समय ऐसी मशीनें नहीं बनी थी जिससे कि हाथी को तौला जा सके। फिर भी एक मछुआरे ने यह काम कर दिखाया। उसने अपनी बुद्धि के प्रयोग के द्वारा हाथी को तौल दिया। तो चलिए पढ़ते हैं आगे इस कहानी के विषय में। बहुत पुराने समय की बात है, हमारे देश में एक राजा राज करता था। प्रजा उसे बहुत चाहती थी। राजा के पास एक हाथी था जिसे वह बहुत प्यार करता था। वह हाथी अनेक युद्धों में अपनी बहादुरी तथा साहस दिखा चुका था। यद्यपि अब वह हाथी बूढ़ा हो गया था और अधिक काम करने में असमर्थ था, फिर भी राजा उसके प्रति फिर भी राजा का उसके प्रति प्रेम बना हुआ था। राजा कभी-कभी उस पर सवारी करता और हाथी भी उसे नगर में और जंगल में घुमाकर बहुत संतुष्ट होता था। तो ये कहानी है बहुत प्राचीन काल की। हमारे देश में ही एक राजा राज्य करते थे और वह अच्छे राजा थे, यानी कि वो प्रजा का हित चाहते थे, इसलिए प्रजा भी उनको बहुत चाहती थी। उन राजा के पास था एक हाथी, ठीक है। राजा के साथ वो हमेशा हाथी युद्ध में जाता था और उसके कारण कई बार राजा को युद्ध में विजय मिली थी। अब तो क्या हो गया था, अब हाथी बूढ़ा हो गया था और वह ज्यादा काम नहीं कर सकता था।
ठीक है, वो ज़्यादा काम करने में समर्थ नहीं था, लेकिन राजा उससे बहुत प्रेम करता था, बहुत प्यार करता था, क्योंकि वह हाथी उसका बहुत पुराना था। ठीक है, राजा कभी कभी उसकी सवारी करता था और हाथी भी उसे नगर में घुमाता, गाँव में घुमाता और जंगल में घुमाकर वह बहुत अच्छा अनुभव करता था। उसे संतुष्टि मिलती थी कि उसने राजा को घुमाया है। फिर एक बार क्या होता है, एक बार राज्य में वर्षा नहीं हुई, अतः खाने पीने की चीज़ों का अकाल पड़ गया। राजा ने अनाज के भंडार खोल दिए। उसने यह भी निश्चय किया कि वह निर्धन लोगों में अपने प्रिय हाथी के भार के बराबर तौल कर सोना बांटेगा। अब प्रश्न उठा, हाथी को तौला कैसे जाए? उन दिनों न तो भार तौलने की बड़ी बड़ी मशीनें थी और न कोई इतनी बड़ी तराजू जिस पर हाथी को खड़ा किया जा सके। जब राजा के मंत्री को कोई उपाय न सूझा तो उसने ऐलान करवाया, जो भी व्यक्ति हाथी को तौलने का उपाय बताएगा उसे सोने से भरी दस थैलियाँ इनाम में दी जाएँगी। एक बार क्या होता है कि देश में वर्षा नहीं होती, जिसके कारण से अकाल पड़ जाता है। अकाल यानी कि सूखा, सारी चीज़ों के लिए लोग मोहताज हो जाते हैं। तब राजा क्या करता है, वह अपने अनाज के भंडारों को खोल देता है सभी लोगों के लिए। साथ ही साथ राजा अपने मन में ये दृढ़ निश्चय कर लेता है कि वह गरीबों को अपना जो प्रिय हाथी है, जो उसका प्यारा हाथी है, उसके भार के बराबर लोगों को तोल कर सोना बांटेगा। लेकिन प्रश्न क्या उठता है, राजा के सामने क्या समस्या खड़ी होती है कि हाथी को कैसे तोला जाए, क्योंकि हाथी को तोलना तो कोई आसान काम नहीं था, ये तो बहुत बड़ा वाला कठिन काम था। और उस समय ऐसी मशीन ही नहीं बनी थी कि जिन पर रखकर हाथी को तोला जा सके, और ना ही कोई ऐसी तराजू थी। सब इस समस्या पर विचार करने लगे, किसी को कोई उपाय समझ में नहीं आ रहा था, कोई तरकीब कोई युक्ति किसी के पास नहीं थी। जब मंत्री को भी कोई उपाय समझ में नहीं आता है तो वह राज्य में घोषणा करा देता है। क्या घोषणा कराता है कि जो भी व्यक्ति हाथी को तोलने का उपाय बताएगा उसे क्या दिए जाएँगी, सोने से भरी हुई दस थैलियाँ इनाम में दी जाएँगी। पुरस्कार में उसे सोने से भरी हुई दस थैलियाँ मिलेंगी। यह घोषणा बिजली की तरह चारों ओर फैल गई। कुछ सप्ताह बीतने पर एक कर्मचारी ने हाफते हाफते राज दरबार में प्रवेश किया और राजा से निवेदन किया, महाराज मैं एक बहुत अच्छा समाचार लाया हूँ। एक निर्धन मछुआ हाथी को तौलने का दावा करता है। वह समुद्र के किनारे एक छोटे से गाँव में रहता है। उसकी शर्त यह है कि हाथी उसी के यहाँ तौला जाएगा। तो राजा के मंत्री के द्वारा जब ये घोषणा होती है तो ये घोषणा पूरे देश में फैल जाती है। और कुछ सप्ताह व्यतीत होते हैं, उसके बाद राज्य का एक कर्मचारी राजा के पास दौड़ता हुआ आता है। वह हाँफ रहा था और वह राजा से निवेदन करता है कि मैं राजा जी आपके लिए एक समाचार लाया हूँ और यह समाचार बहुत ही अच्छा है। ठीक है, वो बताता है राजा को एक गरीब मछुआरा हाथी को तोलने के लिए बात कह रहा है, लेकिन उसने एक शर्त रखी है कि वह हाथी को अपने यहाँ ही तोलेगा। ठीक है, ये वाली बात हो जाती है। फिर आगे राजा ने कहा, ठीक है, हम शीघ्र उस गाँव में पहुँचेंगे। राजा हाथी को लेकर मंत्री और सैनिकों के साथ उस गाँव की ओर चल पड़ा। रास्ते में अनेक लोग भी साथ हो लिए, क्योंकि वे हैरान थे कि कोई हाथी को कैसे तौलेगा। क्या होता है, राजा उस कर्मचारी की जब बात सुनता है तो वो कह देता है, ठीक है, हम जल्दी ही उस गाँव में जाएँगे। और फिर राजा अपने हाथी और अपने कुछ सैनिकों को लेकर उस गाँव की ओर जाता है। रास्ते में कुछ लोग भी जब उन्हें पता चलता है कि ऐसा कार्य होने वाला है, हाथी को तोला जाना है, तो वे लोग भी राजा के साथ चल देते हैं, क्योंकि उन्हें समझ में नहीं आ रहा था, वो बहुत आश्चर्यचकित थे कि वास्तव में ये कार्य कैसे हो सकेगा। राजा हाथी पर सवार होकर मछुए के गाँव में जा पहुँचा। मछुआ मछली पकड़ने का जाल ठीक करने में व्यस्त था। जैसे ही राजा का हाथी वहाँ पहुँचा, मछुआ उठ खड़ा हुआ और उसने झुककर प्रणाम किया। मैंने सुना है कि तुम मेरे हाथी को तौल सकते हो, मुझे हाथी तौलने का तरीका बताओ, मैं तुम्हें धन दौलत से मालामाल कर दूँगा। राजा बोला। क्या होता है, राजा हाथी पर सवार होकर मछुए के गाँव में जाता है और जो मछुआरा था वो अपना मछली पकड़ने का जाल ठीक कर रहा था। राजा हाथी के साथ जब वहाँ पहुँचता है तो वह मछुआरा खड़ा हो जाता है और राजा को प्रणाम करता है, नमस्कार करता है। और फिर राजा उससे पूछता है कि मैंने सुना है कि तुम मेरे हाथी को तोल सकते हो, तो मुझे हाथी को तोलने का तरीका बताओ और इसके बदले में मैं तुम्हें धन और दौलत दूँगा। राजा ये कहता है, महाराज, मैं आपको हाथी तोलने की विधि बता सकता हूँ, परंतु इसमें कुछ समय लगेगा। पहले आपके कर्मचारी एक बड़ी नाव बनाने में मेरी सहायता करें, परंतु नाव हाथी को कैसे तोलेगी? राजा ने प्रश्न किया। ठीक है, तो मछुआरा राजा को जवाब देता है कि मैं आपको हाथी तौलने की विधि बता सकता हूँ, लेकिन इसमें थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा। पहले आप अपने कर्मचारियों से कहिए कि मेरी एक नाव बनाने में मदद करें। ठीक है, फिर लेकिन राजा के मन में शंका उत्पन्न होती है, वो सोचता है कि परंतु नाव हाथी को कैसे तोलेगी? वो पूछता है उससे, मछुआरे से पूछता है। मछुए ने हाथ जोड़कर कहा, महाराज, यदि मैं अपने तरीके से हाथी को को तौल नहीं सका तो मैं तब तक आपकी सेवा करूँगा जब तक नाव बनाने पर लगा धन चुकता न हो जाए। राजा बोला, तुम्हारी शर्त मुझे मंजूर है। मछुए ने नाव बनाने के लिए सौ दिन का समय मांगा। राजा के आदमी दिन रात एक करके नाव बनाने में लगे रहे।
ठीक है, पूछता है राजा कि एक नाव हाथी को कैसे तोल सकती है? तो वो मछुआरा जवाब देता है कि अगर मैं अपने तरीके से अपनी बताई गई युक्ति से हाथी को नहीं तोल सका तो मैं उसके बदले आपकी दिन रात सेवा करूँगा और तब तक करूँगा जब तक कि नाव बनाने में जितना धन लग रहा है, जितना पैसा लग रहा है, मैं उसे चुका न दूँ। तो राजा को उसकी बात पसंद आती है और वह उसकी शर्त को मंजूर कर लेता है। मछुआरा इस काम के लिए राजा से सौ दिन का समय माँगता है और राजा के कर्मचारी नाव बनाने में जुट जाते हैं। ठीक सौवें दिन समुद्र के किनारे एक बहुत बड़ी नाव तैयार थी। राजा अपने हाथी, महावत, मंत्री और सभासदों के साथ वहाँ पहुँच गया। आसपास से हज़ारों लोग भी इस अनोखे दृश्य को देखने के लिए आ पहुँचे। मछुए ने कई लोगों की सहायता से नाव को समुद्र में उतारा। अब बड़े बड़े शहतीर लगाकर किनारे से नाव तक एक सपाट रास्ता बनाया गया। सभी आश्चर्य से देख रहे थे कि आखिर मछुआ क्या कर रहा है। तभी मछुए ने महावत के कान में कुछ कहा। महावत हाथी पर जा बैठा और उसके मस्तक पर अंकुश से कुछ संकेत करने लगा। हाथी शहतीरों पर पाँव रखता हुआ नाव पर जाने लगा तो लोग चिल्ला उठे, नाव टूट जाएगी, नाव डूब जाएगी। धीरे धीरे कदम रखते हुए हाथी नाव पर चढ़ गया। नाव का कुछ भाग पानी में डूब गया। मछुए ने जहाँ तक पानी था वहाँ एक निशान लगा दिया। ठीक है तो क्या करता है, सौवें दिन जब राजा वहाँ पर पहुँचता है गाँव में तो वो देखता है कि एक बहुत बड़ी नाव बनकर तैयार हो गई है। राजा अपने हाथी, महावत और मंत्रियों, सभासदों के साथ वहाँ पहुँचा था और आसपास बहुत सारे लोग भी इकट्ठा हो गए थे क्योंकि वो भी चाहते थे इस दृश्य को देखना कि हाथी को किस प्रकार से तोला जाएगा। तो फिर मछुआ क्या करता है, कई लोगों की सहायता से वह नाव को समुद्र में उतारता है और धीरे धीरे क्या करता है, वहाँ पर बड़े बड़े शहतीर लगा दिए जाते हैं। शहतीर यानी कि वो रास्ता जिस पर से चढ़कर लोग नाव में जाते हैं और उसके सहारे हाथी को धीरे धीरे क्या करता है, नाव में उतारा जाता है। सब लोग बहुत आश्चर्य के साथ, हैरानी के साथ इस कार्य को देख रहे थे कि वास्तव में मछुआरा करना क्या चाह रहा है। तभी क्या होता है, वो मछुआरा क्या कहता है, महावत के कान में कुछ बात कहता है जिसके से महावत हाथी के ऊपर चढ़कर बैठ जाता है और जो हाथी को नियंत्रित करने का जो अंकुश होता है उसकी सहायता से हाथी के मस्तिष्क पर कुछ करने लगता है और धीरे धीरे हाथी नाव में उतरने लगता है। तो जैसे ही हाथी नाव में उतरने लगता है सब लोग चिल्लाने लगते हैं कि नाव टूट जाएगी, नाव डूब जाएगी, लेकिन हाथी धीरे धीरे कदम रखते हुए नाव में पहुँच जाता है। जैसे ही हाथी नाव के अंदर जाता है, नाव पानी के अंदर डूबने लगती है और एक जगह पर आकर जो नाव होती है वो रुक जाती है। ठीक है, यानी कि पानी की कुछ सतह तक नाव पानी के अंदर जाती है तो मछुआरा क्या करता है, उस स्थान तक नाव पर निशान लगा देता है।
और फिर हाथी वापस बाहर आ जाता है। अब उसने महावत से हाथी को नाव से उतारने के लिए कहा। हाथी के बाहर आ जाने पर नाव पानी के ऊपर आ गई। मछुआ राजा के पास पहुँचा और बोला, महाराज, हाथी तुल गया। अब आप अपने सेवकों को सोना लाने की आज्ञा दें। सेवक सोने से भरे थैले लेकर आगे बढ़े तो मछुए ने उन्हें नाव पर रखने को कहा। सभी लोग हैरान होकर नज़ारा देख रहे थे। ठीक है, सब लोग क्या कर रहे थे? हैरान होकर नज़ारा देख रहे थे। क्या कहता है, जब हाथी को नाव में तोल लिया जाता है तो वह महावत से कहता है कि अब हाथी को उतार लो, और वह महाराज से कहता है कि हाथी तुल गया है, क्योंकि हाथी के उतरते ही नाव फिर से पानी के ऊपर आ जाती है। अब वह कहता है कि आप अपने सेवकों से कहिए कि सोने को लेकर आए, और जब सेवक सोने की थैलियाँ लेकर आते हैं तो वो मछुआरा उन थैलियों को नाव में रख देता है। सभी लोग बहुत आश्चर्यचकित होकर यह दृश्य देख रहे थे, क्योंकि उनके कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि वास्तव में मछुआरा कर क्या रहा है। मछुआ बार बार नाव की ओर देखता, फिर और सोना लाने को कहता। धीरे धीरे नाव का काफ़ी भाग पानी में डूब गया। जब नाव लगे हुए निशान तक डूब गई तो मछुआ चिल्ला उठा, बस बस हो गया, हाथी के बराबर सोना तुल गया। लीजिए महाराज, हाथी की तोल के बराबर सोना तुल गया। सारे लोग खुशी के मारे तालियाँ बजाने लगे और मछुए की बुद्धि की प्रशंसा करने लगे। तो क्या होता है, बार बार जब सोना नाव में रखा जाने लगता है तो धीरे धीरे नाव फिर से पानी में डूबने लगती है। जितना सोना कम था मछुआ फिर से और सोना मंगवाता और नाव में रख देता, और धीरे धीरे क्या होता है, नाव उसी निशान तक डूब जाती है जितना वो हाथी के चढ़ने पर डूबी थी। तो जैसे ही मछुआ ये देखता है कि नाव उतनी डूब गई तो वह ज़ोर से चिल्लाता है कि बस बस रुक जाइए, हाथी के बराबर सोना तुल गया है। और वह महाराज से हाथ जोड़कर कहता है कि महाराज लीजिए, हाथी के बराबर सोना तुल गया है। सारे लोग इस दृश्य को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं और खुशी के मारे ताली बजाने लगते हैं। सारे लोग मछुआरे की बुद्धि की बहुत प्रशंसा करते हैं और राजा के द्वारा उसे बहुत सारा इनाम दिया जाता है। तो बच्चों, ये थी कहानी हाथी तौला गया, जिसमें हमने सीखा कि बुद्धि के बल पर हम बड़े से बड़े कार्य को आसानी से कर सकते हैं, जिस प्रकार से मछुआरे ने किया। अब हम पाठ के शब्दार्थ कर लेते हैं। शब्दार्थ: युद्ध, लड़ाई, निर्धन, गरीब, सप्ताह, सात दिनों का समय, समाचार, खबर, असमर्थ, जो किसी काम को न कर सके, उपाय, तरीका, प्रवेश, दाखिला। सभी बच्चे पाठ के शब्दार्थों को अच्छे से कंठस्थ कर लेंगे। अब हम पाठ का अभ्यास कार्य कर लेते हैं। अभ्यास कार्य, पहला प्रश्न, बहुविकल्पीय प्रश्न। तो चलिए प्रश्न को पढ़ते हैं और करने की कोशिश करते हैं। सही उत्तर वाले गोले को रंगिए। तो बच्चों, इस प्रश्न में चार विकल्प हैं, तीन विकल्प गलत हैं, एक विकल्प सही है। हमें सही विकल्प को चुनना और उसके गोले को रंग देना है। तो चलिए करते हैं। पहला प्रश्न पढ़ते हैं, राजा कभी कभी किस पर सवारी करता था? घोड़े पर, हाथी पर, बैल पर, शेर पर। तो राजा कभी कभी सवारी करता था हाथी पर। नंबर बी विकल्प सही है तो बी वाले गोले पर लगाएँगे। नेक्स्ट करते हैं, राजा को किसकी शर्त मंजूर थी? सैनिकों की, रानी की, मछुए की, ब्राह्मण की। तो राजा को शर्त मंजूर थी मछुए की। नंबर सी विकल्प सही है, करते हैं सी विकल्प पर। अगला पढ़ते हैं, तौलने के लिए हाथी को कहाँ चढ़ाया गया? तराजू पर, नाव पर, स्टीमर पर, पहाड़ पर। तो हाथी को चढ़ाया गया था नाव पर। बी विकल्प एकदम सही है, लगाएँगे बी विकल्प का गोला। नेक्स्ट करते हैं, बड़ी नाव बनाने में कितने दिन लगे? 25 दिन, 50 दिन, 100 दिन, 200 दिन। तो बड़ी नाव को बनाने में दिन लगे थे 100। सी विकल्प हमारा सही है, लगाते हैं सी विकल्प पर। तो बच्चों जो अगला प्रश्न है वो है, निम्नलिखित वाक्यों में रिक्त स्थानों की पूर्ति कोष्टकों में दिए उचित शब्दों से कीजिए। तो बच्चों ये अगला जो प्रश्न है वो रिक्त स्थान है। यहाँ पर कोष्टक में दो दो शब्द दिए गए जिनमें से एक शब्द सही है, उस शब्द को चुनना है और रिक्त स्थान में भरना है। तो चलिए पढ़ते हैं और करते हैं। पहला है, रिक्त स्थान ने यह काम कर दिखाया। तो किसने काम कर दिखाया था हाथी को तौलने का? वो करा था मछुए ने। तो यहाँ लिखेंगे मछुए, यानी कि मछुआरे ने। तुम मेरे रिक्त स्थान को तौल सकते हो। रिक्त स्थान में आ जाएगा हाथी। ठीक है, दो विकल्प दिए, घोड़े और हाथी। मछुए ने रिक्त स्थान जोड़कर कहा हाथ पैर। तो क्या जोड़कर कहा था उसने? हाथ जोड़कर। मैं तब तक रिक्त स्थान सेवा करूँगा, अपनी आपकी। क्या आ जाएगा? आपकी। नेक्स्ट है, रिक्त स्थान हाथी पर जा बैठा राजा महावत। तो आ जाएगा महावत। नेक्स्ट प्रश्न पढ़ते हैं, निम्नलिखित वाक्यों के सामने पाठ के अनुसार क्रमांक लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर पाठ में से कुछ वाक्य दिए गए हैं, हमें बताना है कि कौन सा वाक्य पहले आया और कौन सा वाक्य बाद में आया, उसके हिसाब से उन्हें हमें क्रमांक देने हैं। तो चलिए कर लेते हैं, पहले सारे वाक्यों को एक बार पढ़ लेते हैं। जब नाव लगे हुए निशान तक डूब गई, इसको तौलना बहुत कठिन काम है। मछुआ उठ खड़ा हुआ, सभी आश्चर्य से देख रहे थे। मैं एक बहुत अच्छा समाचार लाया हूं। तो चलिए अब लगाते हैं। तो सबसे पहले होगा नंबर दो, इसको तोलना बहुत कठिन काम है, इस पर आ जाएगा नंबर एक क्रमांक।
फिर सभी आश्चर्य से देख रहे थे कि मैं बहुत बड़ अच्छा समाचार लाया हूँ तो फिर आ जाएगा मैं एक बहुत अच्छा समाचार लाया हूँ। इस पर आ जाएगा नंबर दो क्रमांक। मछुआ उठ खड़ा हुआ, नंबर तीन। सभी आश्चर्य से देख रहे थे, नंबर चार। जब नाव लगे हुए निशान तक डूब गए, नंबर पाँच। तो बच्चों, हमने पाठ का अभ्यास कार्य अच्छी प्रकार से पूर्ण कर लिया है। बच्चों, आज हमने आपकी पाठ्य पुस्तक हिंदी के अध्याय दो का अध्ययन किया। हमने जाना कि किस प्रकार से एक बिना पढ़ा लिखा व्यक्ति भी अपनी बुद्धि के बल पर बड़े से बड़े कार्य को संभव कर सकता है। आशा करती हूँ आपको पाठ अच्छे से समझ आया होगा। आप पाठ को फिर से उच्चारण के साथ पढ़ेंगे, अभ्यास कार्य को पूर्ण करेंगे और शब्दार्थों को याद कर लेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद।